sunny deol कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं gadar 2 को प्रमोट करने की। वहीं बात करें फिल्म में sunny deol की एक्ट्रेस का रोल करने वाली amisha patel की, तो वो ऐसी हरकतें कर रही है जिसे देखकर ये लगता है कि जाने अनजाने में या पता नहीं कैसे amisha patel gadar 2 की बैंड बजाने में लगी है। अब amisha patel ने एक ऐसा ट्वीट किया है जिससे gadar 2 के खिलाफ नेगेटिविटी बढ़ सकती है और सोशल मीडिया पर फिल्म को लोग BoyCott कर सकते हैं। फिल्म की नेगेटिव पब्लिसिटी कहीं ना कहीं amisha patel कर रही है। gadar 2 को लेकर माहौल अच्छा चल रहा है। नया जो गाना रिलीज हुआ है उड़ जा काले कावां, इस गाने को भी अच्छा रिस्पांस मिला है और इस गाने को सुनकर लोगों ने कहा कि वो गदर वाला एरा याद आ गया। सब कुछ ठीक चल ही रहा था कि आज amisha patel ने ट्वीट्स के जरिए बम फोड़ दिए गदर फिल्म के डायरेक्टर और उनके प्रोडक्शन हाउस पर। amisha patel ने एक के बाद एक ट्वीट किए जिसमें उन्होंने बताया कि गदर फिल्म के जो डायरेक्टर हैं अनिल शर्मा, जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर भी हैं, उन्होंने कैसे टेक्नीशियंस को, मेकअप आर्टिस्ट को, कॉस्ट्यूम डिजाइनर्स को उनके पैसे नहीं दिए, आर्टिस्ट को होटल से सेट तक आने जाने के लिए गाड़ियों की तक व्यवस्था नहीं दी गई, सब कुछ चंडीगढ़ में ले जाकर ऐसे ही छोड़ दिया गया। ये तब हुआ था जब गदर का चंडीगढ़ वाला स्केड्यूल था। amisha patel ने इस ट्वीट में कहा कि gadar 2 का लास्ट स्केड्यूल जो चंडीगढ़ में हुआ था, ये बात सच है। इस स्केड्यूल के बाद टेक्नीशियंस, डिजाइनर्स, मेकअप आर्टिस्ट को उनका पैसा नहीं दिया गया, लेकिन बाद में जी कंपनी बीच में आई, वो एक प्रोफेशनल कंपनी है, उन्होंने सभी का पैसा लौटाया। अमीषा यहीं नहीं रुकी, उन्होंने आगे कहा कि चंडीगढ़ जाने के फ्लाइट के टिकट्स, होटल के टिकट्स, बाकी बिल्स तक नहीं पे किए गए। जी कंपनी जब आई तो उन्होंने ये सारे बिल्स पे किए। अनिल शर्मा के प्रोडक्शन हाउस से कई सारी गलतियां हुई, बाद में जी ने आकर इन सभी गलतियों का सुधार किया। amisha patel ने जी कंपनी की तारीफ की, ये सही है, लेकिन उन्होंने साथ ही साथ gadar 2 के डायरेक्टर अनिल शर्मा को लेकर काफी नेगेटिव बातें इन ट्वीट्स में कही है जो फिल्म के खिलाफ जा सकती है। फिल्म को लेकर एक अच्छा माहौल बन रहा है, एक पॉजिटिव माहौल बन रहा है, ऐसे में फिल्म की लीड एक्ट्रेस ही अगर फिल्म को लेकर ऐसी बातें करेगी तो फिल्म मुसीबत में तो पड़ ही सकती है। amisha patel की इन बातों को लेकर आपका क्या कहना है? आखिर क्यों amisha patel की भड़ास इस वक्त फिल्म के रिलीज के पहले अनिल शर्मा और gadar 2 पर निकली है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।